प्रांसीसी क्रांथी का उस समय से क्या लेना देना है जब नासा ने गलती से 200 मिलियन डॉलर का ओर्बिटर मंगल की सतह पर क्रैश कर दिया था वैसे देखा जाए तो पूरी तरह से है असल में पूरी तरह से ये दुरगटना दो मापन प्रणालियों अमेरिकी पारंपरक इकाईयों और उनकी ऐसा ये मेट्रिक समतुल्य के बीच परिवर्तन के दोरान एक तुरूटी के कारण हुई तो फ्रांसीसी क्रांती का इस से क्या संबंद है आईए समझाए दर्ज किये गए अधिकांश मानव अनाज का वजन या एक हाथ के लंबाई जैसी इकाईयां सटीक नहीं थी और जगे जगे अलग-अलग थी और विभिन्न क्षेत्रों ने सिर्फ अलग मापों का उपयोग ही नहीं किया बलकि उनकी संख्या प्रणालियां भी पूरी तरह से अलग थी मध्य युग के अंत तक हिंदू अर्भी दशमलव प्रणाली ने यूरोप में ज्यादातर रोमन अंकों और अंचों को बदल दिया लेकिन जॉन विलकिन्स जैसे विद्वानों द्वारा मानक दशमलव आधारित मापों को बढ़ावा देने के प्रयास कम सभल रहे अकेले फ्रांस में धाई लाख अलग-अलग इकाईयों के साथ व्यापक परिवर्तन को व्यापक रूप से परिवर्तन की आवशक्ता होती है और 1789 में वो परिवर्तन आया फ्रांसीसी क्रांती के नेताओं ने न केवल राजशाही को उखाड फेंका उन्होंने प्रभुद्धता के तर्कसंगत सिध्धनतों के अनुसार समाज को पूरी तरह से बदलने की कोशिश की अब नई सरकार ने सत्ता समाली तो माप की प्रणाली में सुधार के लिए विज्ञानक आदमी को स्थापित किया मनमाने अधिकार या स्थानिय परंपराओं पर आधारत पुराने मानकों को गणितिये और प्राकृतिक संबंधों से बदल दिया गया उधरन के लिए माप के लिए ग्रीक शब्द मीटर को भूम अध्य रेखा और उत्तरी ध्रुव के बीच एक बटा एक करोड के रूप में परिभाशित किया गया था और माकी डी कॉंडोर से की शब्दों में नई मेट्रिक प्रणाली सभी लोगों के लिए हमेशा के लिए थी मापन के मानकी करण से क्रांतिकारियों को भी राजनेतिक लाब थे रईस अब आम लोगों से अधिक किराया लेने के लिए स्थानिय इकाईयों में हेर फेर नहीं कर सकते थे जबकि सरकार करों को अधिक कुशलता से एकत्र कर सकती थी और दस दिनों के सब्दाहा के साथ एक नए रिपब्लिकन कैलेंडर को अपना कर रवीवार को समाप्त करके चर्च की शक्ती कम कर दी इस नई प्रणाली को अपनाना आसान नहीं था दरसल इसमें थोड़ी गड़बड़ी थी शुरू में लोगों ने पुरानी के साथ नई इकाईयों का इस्तिमाल शुरू किया और रिपब्लिकन कैलेंडर को अंततह छोड़ दिया जब निपोलियन ने सत्ता समाली उन्होंने छोटे व्यवसायों को मैट्रिक पदों में फिर से परिभाषित पारम पर एक मापों के उप्योग की अनुमाती दी लेकिन अपचारिक उप्योग के लिए मेट्रिक प्रणाली मानक बनी और ये फ्रांस की सीमाओं से पूरे महधुईत में फैल गए जबकि निपोलियन का सामराज्य आठ साल चला इसकी विरासत बहुत समय तक बनी रही कुछ योरोपिये देश स्वतंत्रता के बाद पुराने मापों के उप्योग पर लोट गए तूसरों ने अंतरराश्ट्रिय व्यापार के युग में मानकी करण के मूल्य को महसूस किया पुर्टगाल और नेधरलेंड्स के स्वेच्छा से मैट्रिक पर स्वेच करने के बाद अन्य राष्ट्रों ने इसका अनुसरण किया आपनिवेशिक सामराज्यों ने दुनिया भर में इसे फैलाया फ्रांस के दुश्मन के रूप में बृतिन ने क्रांतिकारी विचारों का विरोध करके पारमपरिक इकाईया जारी रखे अगली दो शताब्धियों में बृतिश सामराज्य ने पारक्रमान किया पहले मेट्रिक प्रणाली को वैकल्पिक विकल्प के रूप में और धीरे-धीरे इसे आधिकारिक बना दिया लेकिन यह परिवर्तन अमेरिका के उन 13 पूर्व उपनिवेशों में ज्यादा देर से आया जो पहले से ही स्वतंत्र थे संयुक्त राजजी अमेरिका अपने आपनिवेशिक अतीत की अंग्रेजी इकाईयों से जुड़ा हुआ है और आज केवल तीन देशों में से एक है जिन्होंने मेट्रिक प्रणाली को पूरी तरह से नहीं अपनाया है मेट्रिकेशन के लिए निरंतर पहल के बावजूद कई अमेरिकी फीट और पाउंड जैसी इकाईयों को अधिक सहज मानते है और विडंबना ये है कि कुछ लोग एक बार क्रांतिकारी मेट्रिक प्रणाली को वैश्विक अनुरूपता का प्रतीक मानते है फिर भी मेट्रिक प्रणाली लगभग सार्वभामिक रूप से विज्ञान और चिकित्सा में उपयोग की जाती है और ये अपने मूल सिध्धानतों के अनुसार विक्सित हो रही है लंबे समय तक मानक इकाईयों को सावधानी से बनाए रखे गए भौतिक प्रोटोटाइब दुआरा परिभाशत किया गया लिकिन टेकनोलोजी और सटीकता में सुधार की वजह से सीमित पहुंच और अविश्वस्निय दीरगाईयों वाली इन वस्तुओं को अप्रकाश की गती जैसे सार्वभौमिक स्थिरांग के आधार पर मानोकों से बदला जा रहा है संगत माप हमारे दैनिक जीवन का एक ऐसा अभिन्नांग है कि ये समझना मुश्किल है कि वे मानवता के लिए कितनी बड़ी उपलब्धी रहें और जैसे ये एक राजनेतिक क्रांती से उत्पन हुआ वैसे ही आने वाली वैज्ञानिक क्रांतियों के लिए मैट्रिक प्रणाली महत्वपूर्ण बनी है माप की बात करें तो क्या आप जानते हैं कि चान तक पहुँचने के लिए आपको कागज के एक टुकड़े को कितनी बार मोड़ना होगा इस वीडियो से जाने और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें